हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि घर पे ही रेस्टोरेंट के जैसी मटन बिर्यानी कैसे मनाई जाती हैं और वो भी एकदम सिंपल तरीके से, सो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लोग एक बाउल में हाफ कीजी बिर्य यारी रैस लेंगे और उसे पानी में 15 मिनिस के लिए सोग कर रख देंगे, उसके बाद एक बड़े से पॉट में पानी लेंगे और उसमें डालचीनी, तेजपत्ता, इलाइची, लवंग, काली मिरी, ये सब गरम मसाली की रौचीजे हैं पो डाल देंगे, अगर आप की चीजे हैं, उसे एक सूती कपड़े में डालके, उसको पोटली की तरह बनाके भी पानी में छोड़ सकते हैं, फिर उसमें नमक डालेंगे, स्वादा नुसार, जितना नमक आपको चाहिए, जैसे चावल आपने लिए हैं, उस हिसाब से आप नमक डालके छोड़ दीजे, और इसे एक उबाल आने दीजे, जब इसे उबाल आजाएगा, तब हमने जो चावल सोख करके रखे हुए हैं, 15 मिनिट के लिए, वो चावल निकालके उसमें डाल देंगे, याद रखिए, चावल का पानी नहीं डालना है, सिर्फ चावल डालना है, और उसको एक बार अच पानी पावल पकजाते हैं, मतन मसाले की तयारी करते हैं, एक दूसरे वैसल में हम तेल डालेंगे, और उसमें प्याज डालेंगे, प्याज को अच्छी तरह से ब्राउन कर लेंगे, और उसमें जो पेस बना के रखा हुआ है, धनिया पत्ति और हरी मिर्च का वो डालके उसके बाद उसमें हम डालेंगे, दो चम्मच लाल मिर्च पावडर, अगर आपको जादा चाहिए तीखा, तो आप और एक चम्मच डाल सकते हैं, फिर दो चम्मच हल्दी पावडर, और तीन चम्मच धनिया पावडर डालेंगे, उसके बाद हम उसमें डालेंगे, गरम मस लेंगे उसके पाद जो पेस्ट बनाया हुआ है अध्रक लहसुन और दही हमने मिक्सर में बनाया हुआ है पेस्ट हम लोग उसमें डाल देंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर पकने देंगे यह सारी प्रोसेजर मीडियम ग्यास पे ही करनी है आफ हाई फ्लेम पे मत कीजे उसके बाद जो मतन अल्रेड़ी उबाल के रखा हुआ था मतन मैंने डाल दिया है मतन को उबालना बहुत जरूरी है क्योंकि वह जल्दी पकता नहीं है तो उसके लिए उसको पहले उबाल लीजे और डाल लिए अगर आप आलू डालना चाहते हो तो डाल सकते हो यह option है अगर नहीं डालना चाहते तो मत डालिए मैंने डाला है उसके ब और उसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे तब तक हमारे चावल भी पक चुके है चावल पूरी तरह से नहीं पकाने है उसमें थोड़ा सा कच्चापन रहना जरूरी है फिर वो छान लेंगे और एक दूसरे वेसल में बड़े वाले वेसल में या पॉट में हम लोग चावल का एक परत बना लेंगे उसमें मटन का एक परत बना लेंगे और फिर चावल का एक परत बना लेंगे और फिर मटन का एक परत बना लेंगे इस तरह के इससे दम विर्यानी बनती है उसमें मैंने फ्राइड ओनियन दाला है जो मैंने अल्रेडी बना के रख दिया था आप देख सकते हैं एक परत लगानी होती है फिर से फ्राइड ओनियन मैंने डाल दिया है और बच्चे वे चावल की अप्री परत मैंने लगा दी है उसके उपर मैं फूर कलर डालूँगी आप चाहे तो कोई और भी यूज़ कर सकते हैं उसके बाद फ्राइड ओनियन मैंने डाले हैं उसके पाद एक पेपर को लेकर मैंने उसको कवर कर दिया है और उसले रख कर है और पकने के लिए रख दिया है उसको दस मिनिट तक पकाईये क्योंकि चावल और मटन अल्रेडी पका हुआ है सिर्फ थोड़ा सा कच्चा है इसको 10 मिनिट्स लगेंगे उसके बाद आपकी बिर्यानी रेडी है बिर्यानी बन गई है प्लीज लाइक कीजे, सब्सक्राइब कीजे और शेर कीजे इस वीडियो को